जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग info Edge India limited company के बारे में बात करेंगे, जानेंगे कि कंपनी ने जो अभी डिविडेंड देने की घोषणा की है उसका डिविडेंड कब मिलेगा, कितना रुपया मिलेगा तथा किस किस व्यक्ति को इस कंपनी का डिविडेंड मिलेगा, और यह भी कि जिस व्यक्ति के पास इस कंपनी का share नहीं है, क्या अगर वो अभी इस कंपनी के share को बाई करता है तो उसको डिविडेंड मिल सकता है या नहीं। एक एक चीज़ पर विस्तार से बात करेंगे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Info Edge India limited company काफ़ी शानदार है। इसका अगर मार्केट कैप देखें तो बहत्तर हज़ार पाँच सौ पैंसठ करोड़ रुपया है और share प्राइस छप्पन सौ चौंतीस रुपया है। share प्राइस आपको ज़्यादा लग रहा होगा, लेकिन यही share प्राइस कुछ दिन पहले तक तीन हज़ार के आसपास हुआ करता था और क्या पता से तीन साल पाँच साल बाद इसका share प्राइस और अधिक हो जाए तो फिर और ज़्यादा लगेगा। हाई देखें तो इस कंपनी ने अभी तक छप्पन सौ अड़सठ रुपये का हाई लगा चुका है। वहीं अगर रिटर्न की बात करें तो कंपनी ने पाँच साल में पाँच सौ छप्पन परसेंट का शानदार रिटर्न दिया है। सिर्फ एक साल की बात करें तो एक साल में कंपनी ने दो सौ पाँच परसेंट का रिटर्न दिया है। मतलब अगर एक साल पहले किसी व्यक्ति ने इसमें सिर्फ एक लाख रुपए लगाए होते तो वो अब तक तीन लाख से अधिक बन चुके होते हैं। वहीं अगर एक माह की बात करें तो एक माह में कंपनी ने छब्बीस परसेंट का शानदार रिटर्न दिया है। अब बात करते हैं कंपनी के डिविडेंड हिस्ट्री की, मतलब कंपनी ने पिछली बार कब कितना रुपया डिविडेंड दिया था। कंपनी साल में तीन से चार बार डिविडेंड देती है, ये काफ़ी अच्छा है। पिछली बार दो हज़ार उन्नीस में कंपनी ने चार बार डिविडेंड दिया था, मतलब सिर्फ एक साल में कंपनी ने चार बार डिविडेंड दिया था। लेकिन दो हज़ार बीस में जब से कोरोना आया है तब से कंपनी सिर्फ एक एक बार ही साल में डिविडेंड देती है। अब इस बार देखना है कि दो हज़ार बाईस में कितनी बार डिविडेंड देती है। कंपनी आठ से दस रुपया प्रति share डिविडेंड देती है अपने share होल्डर्स को, ये ठीक है। अब बात करते हैं कि अभी कंपनी ने रिसेंटली जो डिविडेंड देने की घोषणा की है उसके बारे में। देखिए, कंपनी डिविडेंड डिक्लेयर की सात जनवरी दो हज़ार बाईस को, मतलब सात जनवरी को कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का मीटिंग हुआ और उसमें यह फैसला लिया गया कि कंपनी डिविडेंड देने जा रही है। कितना रुपया? तो आठ रुपया प्रति share अपने share होल्डर्स को डिविडेंड देगी। जिस व्यक्ति के पास इस कंपनी का share होगा उसे आठ रुपया और डिविडेंड मिलेगा। रिकॉर्ड डेट रखा गया है सत्रह जनवरी दो हज़ार बाईस, अर्थात रिकॉर्ड डेट तक जिस व्यक्ति का नाम कंपनी के रिकॉर्ड लिस्ट में होगा उस व्यक्ति को share मिलेगा। तो अगर आप चाहते हैं इस कंपनी का डिविडेंड लेना तो आपको उसके रिकॉर्ड लिस्ट में शामिल होना पड़ेगा। अर्थात अगर आपके पास कंपनी का share नहीं है तो आपको पहले उस कंपनी का share बाई करना होगा। और आज है दस तारीख, अगर आज आप उस कंपनी के share को बाई करते हैं तो निश्चित ही सत्रह तारीख तक आप उस कंपनी के रिकॉर्ड लिस्ट में आ जाएगा और आपको कंपनी का डिविडेंड मिल जाएगा। अब आगे समझते हैं। देखिए, कंपनी का पे आउट उतना अट्रैक्टिव नहीं है क्योंकि कंपनी सिर्फ आठ रुपया प्रति share के हिसाब से डिविडेंड देगी, लेकिन कंपनी का share प्राइस देखिए छप्पन सौ चौंतीस रुपया। share प्राइस के हिसाब से इसका डिविडेंड कम से कम बीस पच्चीस रुपया तो जरूर होना चाहिए, लेकिन यहाँ डिविडेंड काफ़ी कम है। लेकिन अगर बात करें तो कंपनी ओवरऑल प्रॉफिटेबल रही है। कंपनी का रिटर्न देखिए, आंकड़े काफ़ी शानदार हैं, तो इस लिहाज से कंपनी ठीक है। और कंपनी में प्रमोटर्स की होल्डिंग भी सिक्सटी सेवन परसेंट है, जबकि हम लोग जानते हैं किसी भी कंपनी में प्रमोटर्स की होल्डिंग अगर पचास परसेंट भी होती है तो उसे ठीक ठाक माना जाता है। यहाँ तो पचास परसेंट से अधिक है तो यह भी ठीक है। इसमें डी I I की भागीदारी सात परसेंट है और पब्लिक की सिर्फ छब्बीस परसेंट है, मतलब प्रमोटर्स की होल्डिंग ज़्यादा है, यह ठीक है। अब जानते हैं कि एक्सपर्ट का इस कंपनी के share को लेकर क्या राय है। तो अस्सी परसेंट एक्सपर्ट इस कंपनी के share को बाई करने के लिए कह रहे हैं और सिर्फ बीस परसेंट ही एक्सपर्ट हैं जो इसको सेल करने के लिए कह रहे हैं। और अगर कंक्लूजन की बात करें तो लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप इस कंपनी के share को होल्ड करना चाहते हैं तो अभी बाई करने में कोई दिक्कत नहीं, आप इस कंपनी को share को बाई कर सकते हैं। और अगर डिविडेंड चाहिए तो ज़रूर बाई कीजिए। तो आई होप मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। फिर भी अगर मन में कोई सवाल है, आपको जानना चाहते हैं तो कमेंट करके जरूर पूछिए, मैं सबके कमेंट का रिप्लाई देता हूँ। बाकी अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज के लिए बस इतना ही, शुक्रिया।